मस्तून के खरगोन वाले इतने मुत्तकी परहसगार अल्ला वाले के वो लोग इस सब लिखते ही नहीं लिखते हैं क्या निकाए मस्तून काइड खुलने के बाद पहरी लाइन क्या लिखते हो रसमे हल्दी आगे लिखाए निकाए मस्तून आगे निगाय निगाय मस्तूर एज सब्सकों करें, इडियो जिगाय मन में एज समय दोछ़ उर्टो जिगाय उर्टो जिगाया अस्तूर और मस्तूर जिगाय मत अस्तूर उर्सज Bundesregierung पत्स क्मदाई तर मत वोआएए़ लli ठमाना हृएँ जी उसके बाद नभी करीम ने यह इर्शाद फर्माया अधीस पाक देखिए अन्मुआवियत अबनी कुर्टान अभी काला काला रसूलुल्ही सल्लुल्ही सल्लुल्ही सल्म इजा फसद आहलु श्यामि फला खेर रकुम ला तजालु तौइफ़त न मिल उम्मती पांच मिनट के सामने सिर्फ पांच मिनट आप शान्ती बना रखें पांच मिनट सिर्फ शेक तक्रीर करेंगे क्योंकि पत्थर से बहुत जादा शेकों चोट लगी यह पांच मिनट सी बेकरें पादियत बनी कुरता रजी ल्लाह ताला नहुआ नवाना भी ताला काल रसूल ल्लाह सल्ल्लाह अल्यु वसल्म इजा फसद आहलु श्यामि फला खेर लकुम ला तजालु शेख इतना मकरूह तन्जीही मकरूह तहरीमी इस सारी चीज़ें फिक किताबों में और तमाम चीज़ों में पढ़ लगी है हमें कोई नहीं समझाए कि मकरूह तहरीमी क्या और मकरूह तन्जीह क्या है एक हदीश पढ़ने के लिए आदमी को सलीका नहीं यवी खड़ा कर दिया जाए कि एक हदीश पढ़ दो मुहम्मद अिसमाईल रवाहुत्रboo फिर किताब फतन हदरत मौाविया इवन खर्रा अपने बाफ से रिभाएत करते हैं कि रसूलुल्ला आन्ले ञिखार फर्माया जब शाम वाले खराब हो जाएं तो तुम्हारे अंदर कोई खेर नहीं और एक बात याद रखो कि मेरी उम्मत का एक गरो हमेशा हक के उपर रहेगा एक गरो ला तजालु तवाइवतुन एक गरो मेरी उम्मत का हमेशा हक के उपर रहेगा उसे रुस्वा करने वाले ततान उसको तकलीफ नहीं पहुँचा सकते यहां तक के कियामत आ जाए हदरते मुहम्मद इबन इस्वाईल इमाम मुखारी रह्मतुलाले अपने उस्ताद का हवाला देते हुए अली इबन मदीनी का हवाला देते हुए कि इस हदीश से मुराद हदरते अली इबन मदीनी कहते है कि अस्हाब अलहदीस है यानि अहल अलहदीस है और यहां मैं फर्क बता दूँ महद्दिस एक इस्तला है जो खास है और अहल अलहदीस आम है महद्दिस कहते हैं आलिम बिलहदीस को जो हदीस को लिखे हदीस का सिमा करे हदीस को रिवायत करे और अहल अलहदीस आम है महद्दि ह такой ह露 उund इऀस होता है हर है एल हिए नहीं है अहल हदीस के अंदर आलिम बिलहतीस और आमिल बिलहतीस दोनों के दोनों शामिल है इस हदीसे पाक को सामने रख करके अलिय उने मुदिनी के तफसिरा नहीं एमम बुख tenu ओने बने जियं गा, हमेशा हक के उपर काइम रहेगा, और उसे रुस्वा करने वाले कोई तकलीफ नहीं पहुँचा सकते, कोई जर्र नहीं पहुचा सकते, अली अबने मदीनी का हवाला देते हुए, अमाम बुखारी रह्मत अल्हाले ने फर्माया, कि हम असχाब अलहाईव, वो अस्वाब अलहाईव हैं, अस्थाब अलहाईव और अहला थे दोनों का मुक्लड एक है, इसलिए के अल्हा अलयमत जन्ना को अहल अलहाईव इस तरीके से असहाब नार को अहल-नार भी का है, इस हदीश पाक से एक बात मालूम हूई, कि एक गरो हमेशा हग के उपर कायम रहेगा और वो कियामत तक रहेगा जमाने नबवी से ले करके अब जाहिर है कि जमाने नबवी के अंदर इफ्तिराक नहीं था एहदे नबवी के अंदर कोई फिरका नहीं था फिरके बाद में बने और ये फिरका दमाने नबवी से ता किया में कियामत रहेगा अब इस हदीश के आईने में हर आदमी फैसला कर सकता है कि वो ताइफा कौन है और हदरत अली अबने मदीनी का हवाला इसलिए कि मैंने अपनी तरफ से कोई बात नहीं कही है अल्हमदुलिल्ला यहां जितने भी आकिल मौजूद हैं एक बात कही गए उस पर हदीश पाक पेश की गई यहां तो आदमी पुरी पुरी तकरीर कर जाता है ना एक आयत पढ़ता है ना एक आधिस पढ़ता है वाखरु दावाना लिल्हम्दु लिल्ही रब्लामीन वाखरु दावाना लिल्हम्दु लिल्हम्दु टूजु लिल्हम्दु लिल्हम्दु वाथ। उनके पेशे नजर मसलाथ नहीं थी तौहीद के तालुख से बहुत अच्छा स्वाल है अच्छा स्वाइब को जब पहले नभी बने आप नभुवत मिली आपको आप कलिमे तयबा का ऐलान किस दोर में किस वक्त में आपने वजाहत के साथ किया दूसरी बाती है नौ एक है दूसरी बात इया दूसरी बात यह है चंड सहाबा चंड सहाबा महाना के विए इलमी हों की बात वो कुछ खाफिले के लोगा आते हैं एमान कुबूल करते हैं कुबल करने के बाद वो ये ज़स्बा लेकर जाते थे नए ने देखे ये जो तश्रीफ पर्मा रहे हैं ये भी पुरान हाकीम के बैन के में मताबिट नहीं पताता हूं आप मुबलिख थे मताइए नहीं आप मुबलिख के मैं पूरी होगी दीजिए पर ये पास मेरी बात मुझे गोड़ देखे अल्लाह के रसूल सल्लम मुबलिग बनाकर भेजे गया थे अच्छा ये भी है कि आप जो भी इस्टिप लेते थे जो भी बात करते थे वही की रोशन जब तक वही की रोशन नहीं आती थी तब तक आप कोई भी इस्टिप लेते थे देखे पहले आप से कहा गया कि आप तबलिग कीजी यूं कहा रहे हैं या एयुहर रसूल उपलिग मा उन्जिल इलाइकमि रर्बिक ऐसी जो आप पर नाजिल की गई है बरबाद तबलिग का मुखलब आपको बनाई है अब अल्ला के रसूल शुरू कहां से करते हर काम आपक के ले नमोना बना है तबलिग कैसे करना उम्मत को बताने के लिए कि टबलिग का तरीक होना चाहिए पहले आपने अपनी अपने अहल वायार को अपनी जात फैप है अपने घर वाले तीसरा इसके फ़े और फिर लितुन्जिर अम्मल पुरा गाउं पुरा फिर गाउं के अत्राव फिर ये तर्टीब आपको बताएगी उस तर्टीब के तालुक से आप सल्ले लाह वाले वसल्म चले हैं जैसा हुक्म दिया गया है आपको उसमें हिकुमत क्या है हिकुमत क्या है हिकुमत मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं मैं सिर्फ से पहले दावत तोहीद रखी रही है आपको बास तबीले से छुट मुटकर एक दो आदमी आगए मक्ये से निकल कर मदीने में या मदीने से निकल कर किसी अरप्स के खाफिल या हाज़ता के बास आए और उन्हों लिए इमान खुबूर किया दरल्ला के निकल से उसे फरमाएं भी है तुम सुप कर रहा हो जब तक इसलाम पूरे तरीके से जाहिए ना हो तुमेरा ना करो ऐसे इसलाम भाविद नहीं हो आगया हो साथ आज इनके तर्म्यानी बात हो रही है आपको उनकी बात कर रहा है आगर्वार भाई वाजस्ट्यकर्ण के साथ दीन को पेश करना है ना मुशेक्वी तुमाना हाब या इसके लिए भाई जिफो हरे को अपने अपने अकाइद की अपने अपने खियालत का इजार खुशी से कर सकते हैं लेकिन इसके अंदर तो ही किसी को तंस करने की कोशिश ना करता एक बात या लगा आप अगर अपने अकाइद पर चल रहे हैं ठीक है आपने अखायद पर चलने हैं ठीड़ा है? इसकी वजासे चगड़ा होता है मैं मौलाना से मुत्तफिक हूँ मिल्कुल दुकल हमेज मैं क्यों आया हूँ है आपके अब तक की जो रोपोर्ट है वो सारी हमारे पास मोजूद है आपकी अतराव में जहां आप जा रहे हैं तो आप किसी रहले हदीस होते हैं किसी आदमी ने खुझका चीनी ने की रहा है जो आप खामोश की रहते हैं अब ने चैरकानी के लिए दो एक आप gए एक शिपतारी तबाह लर्कि जाते हैं सुनते हैं सुनाते एक आप हम एक बात वाद में वाद लुग्णा ने कहा कि इस वक्त जो बयान हुआ है उस पर मैं मुत्तफिश नहीं बरावाथ बाद में क्यूं आउँगा क्या मकसद है मुलाना की जाज़ती है किसी हनफी को आज तक 90% हनफी आ रहे हैं चलिए किसी भी हनफी को कर्मूल के हजारों हनफियों में जए किसी को अगर अगर इतराख हो जलाल अदिन कास्मी के किसी बयान पे उपर तो जो कहिए करने के लिए भी आधिया